आज हम पढ़ेंगे class 9 exercise 10.3 exercise 10.3 question number 1 draw different pairs of circles हमें different pair circles के हमें pair बनाना है how many points does each pair have in common और उनके अंदर कितने points common है what is the maximum number of common points maximum number of common points बताना है देखो सबसे पहले हमने 2 circle draw किये अगर हम दुनों को different different करते है तो इनके अंदर common point कितना है एक भी नहीं है तो कितना लिख देंगे 0 points है इनके अंदर कोई भी points common है नहीं है दूसरा हमार पास यह method है इससे हम draw कर सकते है तो इसमें जब हम draw करते है तो हमार पास common point कितना आता है सिर्फ एक point दोनों में common आता है तो इसको हम क्या लिखेंगे 1 point अब यह हमार पास third type है इसको हमें से draw कर सकते है तो third type में हमार पास कितने common point है 1 और 1, 2, तो कितने common point आगे, 2 आगे, अब इसके इलावा हमारे पास कोई भी सपेर नहीं है, कि कोई भी other type ऐसी नहीं है, जिससे हम draw कर दें, और हमारे पास 3 point common आजें, 4, 5, इससे ज़्यादा हम common point नहीं लेके आ सकते, तो हमारे पास कितने हो सकते हैं, maximum number of common points से, 2 points हमारे पास ज्यादा से ज्यादा हो सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं हो सकते, 0, 1 और 2 यह आएंगे हमारे पास common points, next है हमारे पास question number 2, suppose you are given a circle, suppose करो कि आपके पास एक circle है, give a construction to find its center, और उसका जो center है, वो find करने के लिए हमें क्या करना है कि construction करनी है, अब हमें यह देखना है कि यह construction कैसे करनी है, अब देखो, आपको एक circle दे रखा, एक circle है और उससे क्या निकालना है, उसका center की, circle का center क्या है, उसको निकालने के लिए मैं आपको method बताती हूं कैसे निकालना है, देखो, first लिए हमारे पास क्या करना है, एक circle draw करना है, कोई भी हमने ऐसे compass रखेंगे, compass लेंगे, और एक circle draw कर लिया मान लिया हमने ये हमारा circle है एक circle draw कर लिया उसके बाद उसी circle पर हमें क्या करना है दो chord draw करेंगे chord draw कर लिया हमने एक इधर से chord draw की एक इधर से chord draw कर लिया हमने मान लिया किधर से भी कर सकते हम कोई भी दो chord draw कर लेंगे किसी भी साइट से दो कौर्ड ड्रों कर लेंगे उसके बाद जो हमारे पास कौर्ड है उसका हमें पर्पेंडिकुलर ड्रों करना आप से जदा कमपास open करेंगे और ऐसे करके इधर भी कट इधर भी कट इसी तरह फिर यहां पे रวยगए और इधर भी कट कर देंगे और इसको इधर भी कट कर देंगे यह हो गया हमारे पास इन दोनों को मिलाएंगे अब हम तो यह मारे पास क्या आ जाएगी इसका परपेंडिकुलर आ जाएगा यह हमारे पास आ इसका परपेंडिकुलर दूसरा हमारे पास क्या है जो दूसरा है कोल्ड उसके भी ऐसे ड्रो करेंगे हाफ से ज़्यादा उपन कर लिया ऐसे कट कर देंगे एक इधर कट कर देंगे इसी तरह ऐसे यहाँ पे रखेंगे और ऐसे कट कर दिया एक इसको ऐसे र इंदोनोh points को जब मिलाएंगे तो क्या आएगा देखो इन दोनों points के लिए ऐसेicides रों करेंगे अब जहां भी यह दौनों इन दोनों का जो perpendicular रों रों क्या वो प्रपेंडिकुलर जहां भी cut करता है वह यह मारे पास क्या है यह हमारा क्या आ गया, center, यह हमारा इसको किसी भी circle का center निकालने का method, अब देखो कैसे हैं, construction लिखनी है, step of construction, for static arc P क्या हूँ of the circle, एक circle दे रखा है, उस पर हमने एक arc ले लिए P क्या हूँ, P क्या हूँ एक arc है, हमारे पास यह एक arc है, take a point are on the arc, और इसी arc पर हमने एक point क्या ले लिया, arc point ले लिया, एक अठाले के चल पड़े, अब हम, यह हमारे पास को arc point हो गया, and draw codes PR and P क्या हूँ, P से arc code draw कर लिया, और क्या हूँ से, arc draw कर लिया, हमने draw perpendicular, अब perpendicular draw कर देंगे, किस का, PR का perpendicular यह आजेगा, और R क्या हूँ का perpendicular draw कर दिया, these perpendicular bisectors intersect at point A, और दोन्नों का जो perpendicular draw किया है, वो intersect करता है, किस point पर, O point पर, hence O is the center of the circle, जो हमारे पास O point हो क्या हो जाएगा, center of the circle, next है, हमारे पास question number 3, if two circles intersected at two points, हमारे पास कोई भी दो circle दे रखे हैं, और वो intersect करते हैं, two points पर, किनी भी दो points पर intersect कर रहे हैं, prove that centers lie on the perpendicular bisector of the common cord, हम यह दे रखे हैं, प्रूव करना है, center lie, जो center है, वो लाई करता है, उन दा perpendicular bisector of the common cord, जो हमारे पास common cord है, उसके perpendicular bisector पर दोनों center है, लाई करते हैं, यह हमें, प्रूव करके दिखाना है, अब देखो कैसे करने है, given में हमारे पास क्या है, AB is the common cord of two intersecting circles, द दोनों का intersecting point यह हो गया, A, B क्या है, common chord है, इसका center O है, इसका center O- है, और radius दोनों की क्या ले ली, एक की हमने R ले ली, और एक की हमने R है, डेश ले लेंगे, दोनों की हमार पास radius है, आज येगी, अब देखो, to prove, प्रूव करना है, centers of both circles से, दोनों जो हमार पास circle है, उन दोनों का center, lie on the perpendicular bisector of cord, A, B, जो A, B कोर्ड है, उसका जो perpendicular, ये A, B कोर्ड, इसका perpendicular bisector है, उस पर दोनों का center lie करता है, आइदर या फिर बोल सकते हैं, A, B is bisected at right angle, by O, O, डेश, A, B है, वो O, O, डेश को bisect करती है, 90 degree पर construction कर लिए हमने, क्या construction की, A से O को join किया, B से O को join किया, A से O डेश, और B से O डेश, ये हमार पास क्या है, radius है हमार पास दोनों circle की, अब prove करेंगे, देखो, in triangle, A, O, O, डेश, ये हमार पास एक triangle हो गई, A, O, O, डेश, दूसरे triangle क्या हो गई, B, O, O, डेश, दोनों triangle लेके चल पड़े, दोनों triangle को अगर हम congruent prove कर देंगे, तो देखो, A, O is equal to, A, O है, वो किसके equal है, O, B के equal है, A, O, डेश है, वो किसके equal है, O, B, डेश, के equal है, तो दोनों radius of circle है, थर्ड हमार पास, O, O, डेश है, यह दोनों में क्या हो गई, यह उपरवाड़े में भी उड़नी चल दोनों में क्या आ जाएगी, common आ जाएगी, तो तीन चीज़ जब हमारे पास किनी भी figures के अंदर, तीन चीज़ हमारे पास common आ गई, यह equal आ गई, तो हम क्या बोल देंगे कि triangle, A, O, O, dash congruent है, triangle, B, O, O, dash, किसे, B, S, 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 side, side है, side से हम क्या बोल देंगे कि यह congruent है, उसके बाद हम क्या बोल सकते है, A, O, O, dash है, यहाँ पर जो angle बढ़े गा, वो किसके equal होगा, B, O, O, dash के equal, कि यह जो दोनों angle है, गैंगे एं ट्रेंगल लेके चलेंगे यह एंगल बनेंगा वह एंगल एक तो एंगल विम्हार पास है। तो जो एस के उक्वल हो जाएगा ब men pap did in triangle इतार the due t всю लंड सी वह किसके कबीफियर को ही क्यों क्योंकि दोणी रेडियस रेंगल तो तो क्या बोल देंगे triangle AOC, congruent triangle BOC और उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं कि AC is equal to BC by CPCT की CPCT से हमारे पास दोनों की दोनों है यह क्या हो गई, equal हो गई उसके बाद हमारे पास क्या है देखो, यह तो first हो गया अब ACO, angle ACO है, वो BCO के equal है ACO, यहाँ पर जो angle बनेगा वो किसके equal होगा, BCO यह जो है, यह दोनों angle भी equal होगे क्योंकि यह angle equal है, तो यह भी equal है और यह भी equal है, सब यह angle भी equal होगे तो हमने यह लिख दिया by CPCT की angle ACO equal angle BCO और जब यह दोनों angle equal है, तो एक line है AB, AB line के उपर पूर angle बनता है वो कितने का होता है, 100 80 degree का होता है, तो क्या लिख सेखते हैं, इसको equation first day दिया by CPCT से, और दूसरा हमारे पास by linear pair linear pair angle, यह linear pair angle से अगर हम देखते हैं, तो दोनों angles का angle ACO plus angle BCO is equal to 180, equation 2 हो आगई, अब दोनों का sum कितना है 180 है, तो इसकी जगह पर angle ACO की जगह भी हम क्या रख सकते हैं, अगल BCO plus angle BCO is equal to 180, यह two times हो जाएगा तो two को उदर लेके जाएगे, divide में आजेगा, 90 हो गया, अब BCO कितना आएगा, 90, BCO अगर 90 है तो वो ACO के equal हैं, तो दोनों angle कितने के हो जाएगे, 90 degree के by equation, first hand है, second first और second equation से हमने निकाला कि angle, दोनों angle है, जो वो 90 degree के हैं और जब हमारे पास दोनों angle ही 90 degree के हैं, तो हम क्या बोल देंगे, हैंस OO' lie on the perpendicular by sector of AB तो हम यह बोल सकते हैं, OO' dash है, वो perpendicular by sector है, किसका AB line का, और यह हमें प्रूव करना था, यह थी हमारी exercise 10.3, OO' Thank you